कि यस एंड ये टू 2016 पेपर का डिस्कूर्शन करते हैं और यह पेपर एक ऐसा था जिसमें लेवल डिफिकल्टी थोड़ा सा गर हम बोल सकते हैं जादा था यह टाइम कंचुमिंग कोश्चन थे और इस पेपर में भी मैं आपको वह टेक्निक्स बताना चाहूंगा जिससे कि आप अपने टाइम को सेव कर सकें और एजीली कोश्चन को मिनीमम टाइम में सॉल्व कर सकें यह बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि आप टफ से टफ पेपर को भी कैसे कुई कर सकते हैं यह एक चीज समझना जहुरी है और अब क्योंकि ताइम आने वाला एक्जाम के लिए कि इस तरह के सेशन से आपके लूँगा आप लोगोंने बोला था और आप लोगों के पस foundation already अगर आपने foundation कोर्स से एक बार अच्छे से बेस बना के कर लिया तो आप देखेंगे आपके को आपका कोई भी कोशन इसी रिसॉल होगा आपने नोटिस भी क्या होगा अभी आप देख भी रहें कि बहुत अच्छे रिजल्ट है उनहीं को देखते हुआ हम यह कोशन करते हैं देखे क्या है दस सिक्स टम ऑफ इन एप इस टू अब देखेंगे दा सिक्स टम ऑफ इन एपी इस टू टू कोशन रेटेड़ है शिक्स टम एपी का सिक्स टम ऑफ इन एपी स्टू मतलब ए प्लस फाइप जो है टू स्टैप्स कम से कम लिखनी एंड कॉमन डिफरेंस इस गेटर देन बान यह एक बात पता आपको क the common difference of the ap so that the product of 1st 4th and 5th टम is greatest question नहीं देखिये what is the common difference of a p a p ka common difference क्या होगा so that the product of 1st product of 1st 4th yeah six term is greatest यह आपको पता है अब this question को कैसे solve करेंगे देखेगा और इसके साथ जो second question है वो है what is the first term of an AP so that the product of first fourth and fifth term is greatest अब यहां पर first fourth and fifth term is greatest अब यह बोला what is the first term इसमें फर्स टम बताना है और इसमें common difference बताना है अगर आप logically दमझेंगे तो एक चीज़ अच्छे समझ लीजे कि से करेंगे वो मैं बताता हूं को देखते हैं कि 2016 का which of the following are correct in respect to the system of equation system of equation क्या दिये x plus y plus z equal to 8 x minus y plus 2z equal to 6 3x minus y plus 5z equal to k अब बोला है they have no solution if k equal to 15 अगर की की value 15 है तो they have no solution यह statement 1 a statement 2 they have infinitely many solution if k equal to 20 and third they have unique solution if k equal to 25 अब सबसे पहले एक चीज़ समझ लीजिए उसमें बोला select the correct answer using the code given 123 यह कौन सबसे पहले एक चीज़ समझ यह आपको यहां पर इसके बारे में बोला गया है तो इसका पहले determinant निकाल लीजिए क्या होगा तो अगर मैं इसका आप बोलो determinant निकाले mentally करिएगा माइनस 5 प्लस 2 तो मिला माइनस 3 राइट अब इसके साथ किया 6 माइनस 5 मिला आपको 1 और 1 के साथ किया तो माइनस 1 माइनस 1 प्लस 3 तो प्लस 2 यानि determinant 0 है अगर इसका determinant 0 है तो यूनिक सॉलूशन तो मिलेगा ही नहीं तो देहव यूनिक सॉलूशन के से कोई मतलब नहीं है determinant 0 है इसका मतलब 3rd तो रॉंग है अब अगर आप option पे जाएं तो कितना 1 & 2 only logic कैसे बनते हैं वो ही मैं आपको समझाना चाहता है 2 & 3 only c1 & 3 only d1 2 & 3 अब आपसे correct बोला 3 वाला तो correct ही नहीं तो जिसमें 3 आ रहा है वो answer नहीं होगा तो बिना solve कि आप 1 & 2 बोल सकते हैं अब देखिए चोटी-चोटी चीजे में जो हमेशा बोलता हूं और इसलिए मैंने आपको जो foundation score दिया है यह पढ़ाया उसमें बहुत चोटी-चोटी चीजे समझाएं उसको अगर एक बार concept बना के पढ़ लिया कोश्चन बहुत जली सो लोंगे कि आप पहले इसका ब्लस देखिए यह मिला माइनस त्री यह मिला वण यह मिला टू यह िटरिमनेट जीरो आते हैं यूनीक solution की बात खत्म हो जाती इसका मतलब इसकी बात खतम होगी अब बचा है कि अब आप अपको डेल्टा एक से डेल्टा वाय देखना जब अब डेल्टा एक्स देखते हैं तो एक्टुल में क्या करते हैं इस एक्स के प्लेस पर आप ले लेते हैं 8 6 and k logically बस इतना ही change होता और कोई change नहीं होता और इससे क्या फरक पड़ता देखिए इससे क्या फरक पड़ेगा अगर मैं देखू तो जब मैं 8 के साथ करूंगा तो वही रहेगा माइनस 5 प्लस 2 प्लस 1 के साथ करिए या कि इस order में भी कर सकते हैं आप किसी भी order में कर लेजिए इससे कोई दिक कर नहीं आपने 1 के साथ किया तो 2 के माइनस 30 2 के माइनस 30 कोशन का अंसर हम अलड़ी रहे चुकर आम में समझा रहा हूँ तो माइनस 6 प्लस K अब देखिए क्या मिलेगा यहा मिलेगा 3 माइनस का तो माइनस 24 प्लस 2 के माइनस 30 माइनस 6 प्लस K अब एक चीज़ समझेगा यहां पर यह हो गया टोटल 3 के और यह हो गया माइनस 24 और माइनस मादलब माइनस 60 लॉजिकली अब अगर यह माल लीजिए 0 हो जाए यह 0 हो जाए तो infinite मैंने solution तो 3 के equal to 60 तो के अपने करेक्ट है अब के 15 के लिए क्योंकि हम वाइक को भी करते हैं यह सब नहीं करना है आपने एक चीज़ देख ली कि थर्ड इस्टेट्मेंट फॉल से अब थर्ड जहां जहां रहा है वह करेक्ट हो सब्सक्राइब कर सकते हैं तो फिर आप किसी भी तरह का पेपर बहुत एजिली हैंडिल कर सकते हैं और नोट ओनली फॉर एंड यह आप इस टू एपने पढ़ाए कि रिवर्स लॉप फॉलो करता है बट यो की एक चीज समझेगा कोशन चोटा है वह सकता इसके मुल्टिप्लिकेशन में सेम आए इसलिए थोड़ा सागर हम यहां पर कर लें वैसे भी आपको देखिए अब निकालना एंवर्स बी निकालना इसका इंवर्स निकालना बहुत आसान होता अगर मैं आप से बोलना तो आप बोलेंगे एडी माइनस ओफ यह इसका इनवर्स अगर डारिक निकालना तो सिंपल से लोजिक है वन अपॉन एडी माइनस बी सी यह दोनों इंटरचेंज होते हैं डी ए और इनके साइन चेंज होते हैं यह सब चीज आपने करी हुए अब यह पर एक चीज करिए सबसे पहले अगर मैं आपसे बोलूं कि एभी क्या होगा एभी एक मैटक्स बनेगा तो अगर मैं आपसे बोलूं एबी क्या होगा तो आप बोलेंगे 1-1-2-3 ऐसे को सब्सक्राइब तो इसको बाद में करिए यह पहले करने वाला नहीं है यह बी ए अगर आपने उन 20 को 30 को पकड़ लिया तो इसका मतलब है आपके अटेंट कम हो जाएंगी क्योंकि टाइम लिमिटेड है अब देखिए जब आप इसका मल्टिप्लाइ करेंगे तो आपको फाइनल जो रिजेट मिलेगा वो लिखते चलिए रो का कॉलम में करेंगे तो 2 और मैं आप से बोलूं कि यह अगया अगर आपको एबी के साथ इंवर्स भी इंवर्स भी निकालना हो सारी चीज़े लगेंगी बाकी आप इसमें देख लेजेगे 2 सेकेंड करेक्ट है की नहीं तो अगर मैं आपको बोलूं कि एंवर्स बताईए तो आप एंवर्स क्या बोलत से देखिए इसका डिटर्मिनेंट निकालते है 3 प्लस 2 5 1 बाय 5 डिटर्मिनेंट से इतना फरक नहीं पड़ेगा 3 1-2 इनके साइन चेंज होते हैं 1 राइट यह दोनों इंटर चेंज हुए और इनके साइन चेंज हुए ऐसे ही अगर बी इंवर्स बोलूं तो आप चैना आख उसे इसा भी लिख सकते हैं माइनस ट्री फट्री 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 स्ट्राइब यह लेकरहा हैं इन दोनों के साइन पहले ंश में लखे तो इन माइनस वन और यह हो जाएगा माइनस टो राइट जब भी मल्टिप्लाय करेंगे तो यह ध्यान रखेगा कि पूरे मल्टिप्लाय होंगे अब आपके पास अगर मैं आप से अलग से बोलूं कि बताइए एंवर्स बी इंवर्स क्या होगा तो इसका मतलब आप बोलेंगे बन फाइब इन दोनों को लिख लिए कितना कितना है एंवर्स का यह बन बै फाइब है दी में तो आपने पूरा करी लिया तो 31-21 अब देखिए 23-1-2 इसका मतलब यह हुआ यह बन बै फाइब ऐसे ही रहने दीजिए इस रोग को करेंगे इस कॉलम के साथ तो 6-15 इस कॉलम को क यानि 7 राइट 339-2 कर रहा तो 7 अब इस ग्रूब पर आजाएए तो क्या हो जाएगा-4-1-5-4-1-5 यहां करिए-6-2-8 यह बी इनवर्स आया अब एक चीज़ देखिएगा अगर मैं आपसे बोलूं कि इसका इनवर्स बताएए तो आप बोलते एबी का इनवर्स यहां पर आपको determinant मिलता-1-5 और यह दोनों इंटरचेंज होते तो 03 और यह मिलता-1 यह मिलता-5 इसका मतलब आप इस वाले statement को रॉंग बोल सकते हैं अब बचा AB इंटू AB इंवर्स यानि इन दोनों का आपको multiply करना है तो अगर इन दोनों का वैसे भी देखिए प्रॉपर्टी से पता था फिर भी कुर्शन सिंपल था छोटा था इसलिए करके बताया अब आप इनका multiply करेंगे तो क्या आएगा वो देख लीजे तो यह बाह समझ में जाएगा यह 0 यह मिलेगा 25 और यह 1 by 5 1 by 5 है यह भी 25 है तो यूनिट में convert हो सकता है अभी देखने हम उसके बाद अब यहां पर आए नेक्स रो का इसके साथ किया तो देखिए 0 यह हो गया कितना minus 40 यानि यह भी रॉंग है यह भी रॉंग है क्योंकि अगर इसका आप इस रो के साथ करते तो देटर्मेंट 0 मिलना चीथा वह यूनिट है यानि आप बोल सकते हैं बोथ पूचा क्या है correct answer तो नाइदर वन नौर 2 इस correct answer right not down this question yes next question दिखते दिखे क्या है if a comma b is a unit distance if a comma b समय जी का question coordinate if a comma b is a unit distance from the line 8x plus 6y plus 1 equal to 0 then which one of the following are condition are correct एक है 3a minus 4b minus 4 equal to 0 condition 1 condition 2 है 8a plus 6b plus 11 equal to 0 and condition 8a plus 6b minus 9 equal to 0 is 3 condition दिये ठीक है a b से आप अगर इसका देखे तो unit distance बूला तो क्या करेंगे a b से perpendicular निकालिए यह 1 दिया है this is 8a plus 6b plus 1 upon root of 64 plus 10 यानि 10 आजाएगा तो यह ऐसा आएगा आपको 10 equal to mod 8a plus 6b plus 1 जब आप यह माउट दाएंगे तो plus minus 10 आएगा equal to 8a plus 6b plus 11 एक बर positive sign ले लिजिए plus 1 है sorry plus 1 एक बर positive sign negative sign ले लिजिए तो ऐसा आएगा negative sign में तो देखे ऐसा आएगा 8a plus 6b यह minus है तो उदर आखे 11 हो जाएगा और यह 0 हो जाएगा यानि यह statement करेक्ट है जब एक बार minus sign लेंगे तो 8a plus 6b यह जाब मिलेगा प्लस 10 तो आएगा तो minus 9 यह भी करेक्ट है यह रॉंग है तो आप बोल सकते हैं two and three correct रॉइट यह तो थ्री कोड़ करेक्ट है को देखीए आपने बनने लगेंगे ऐसी देखी एक कुश्ण और है वाट इस इस देश्चीट आपको पता है रूट रूड टू होती है क्योंकि रेक्टेंग्ल है पावला में a b केक्वल होता है तो इकूल टू क्या था रूट यह वन प्लस next question देखते हैं, what is the domain of the function fx equal to 1 upon root of mod x minus x, देखें, कितना अच्छा question है, इसका domain पूछा तो एक चीज़ सुनिए, negative कुछ भी रख दीजे, कोई दिकर दी, positive नहीं रख सकते हैं, minus infinity to zero, एक single step में आप answer दे सकते हैं, right, note down this question,